हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक स्वस्थ होंगे। आज आपका हिंदी का सुलेख लिखने का दिन है, तो आइए लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले बेटा हम लिखते हैं सब्जियों के नाम। तो आज हम लिखेंगे बेटा मटर। तो बेटा आप जो भी शब्द लिखेंगे बोल बोल कर लिखेंगे ताकि आपको मालूम हो कि किस शब्द के साथ कौन सी मात्रा का प्रयोग किया गया है। ठीक है बेटा, वेरी गुड। आओ लिखना शुरू करें। तो बेटा हम लिख रहे हैं मटर। तो मटर हमने जो लिखना है ये लाल लाइन के पास लिखेंगे। तो हम लिखेंगे म, सीधी लाइन लेंगे बेटा, आधे से ज़्यादा चोंच वाला म बनाएंगे, सीधी लाइन। ट के लिए छोटी सी लाइन लेंगे, गोलाई करेंगे, इसको छोड़ेंगे, सीधी लाइन आधे से ज़्यादा कर्व करके छोड़ देंगे। तो हमने लिखा बेटा मटर। ठीक है, आगे हम लिखते हैं टमाटर। टमाटर, तो टमाटर लिखने के लिए बेटा ट बनाएंगे, छोटी सी लाइन लेंगे बेटा, यहाँ पे हम इसको गोलाई करेंगे। ठीक है, सीधी लाइन आधे से ज़्यादा चोंच वाला म। हमने बोला टमा, हाँ जी, आ की आवाज़ आ रही है, किसके साथ आ रही है? माँ के साथ। तो हमने माँ के साथ आ की मात्रा लगाई। ठीक है, तो हम आगे लिखते हैं टर, टर टर, सीधी लाइन आधे ज़्यादा कर्व करके छोड़ देंगे। तो हमने लिखा बेटा टमाटर, मटर टमाटर। बेटा इस लाइन में आपने दोहराई करनी है। ठीक है बेटा, आगे हम बेटा लिखते हैं, तो बेटा आगे हम लिखते हैं जंगली जानवरों के नाम। तो बेटा हम लिखते हैं सियार। कौन कौन से होते हैं बेटा जंगली जानवर? जो जंगल में रहते हैं। हाँ जी, जो जंगल में रहते हैं, जिन जानवरों को हम घर में पाल नहीं सकते उन जानवरों को जंगली जानवर कहते हैं। तो हम लिखते हैं जेब्रा। क्या लिखते हैं बेटा हम? जेब्रा। तो क्या करेंगे, सबसे पहले सीधी लाइन लगाएंगे बेटा, बीच में से लाइन नीचे लाएंगे, धीरे धीरे इसको ऊपर ले जाएंगे। जे, हाँ जी, ए की मात्रा की आवाज़ आ रही है, जे। ब्रा, ब बकरी वाला, हाँ जी हाँ जी शाबाश। रा, सीधी लाइन रा बनाएंगे, आ की मात्रा, जेब्रा। ठीक है ना बेटा। तो आगे लिखते हैं बेटा हम बाघ। क्या लिखते हैं? बाघ।
ब, सीधी लाइन, आधे, हाँ जी, बीच में शुरू करेंगे, मोटाई में गोलाई करके वहीं ख़त्म करेंगे जहाँ से हमने शुरू किया था। बा, ग, घ, घ, हाँ जी बेटा शाबाश। घ कौन सा आएगा? घर वाला। भाग, भाग, ठीक है ना बेटा। अब अगली लाइन में बेटा आपको ऐसा ही बोल बोल के लिखना है, यहाँ पे आपको दोहराई करनी है। आगे लिखते हैं बेटा हम तेंदुआ। क्या लिखते हैं बेटा हम? तेंदुआ। तो कैसे लिखते हैं तेंदुआ बेटा? सीधी लाइन लेंगे, ठीक है, तब बनाएंगे बेटा, आधे से थोड़ा सा ऊपर से शुरू करेंगे। तेन, तेन, हाँ जी, ते की आवाज़ आ रही है तो हमने एक ही मात्रा लगाई। तेन, दुआ, द बनाएंगे, हाँ जी, द द्वात वाला, दुआ यानी कि छोटे की आवाज़ आ रही है। आ, तेंदुआ, हाँ जी। ये वो जानवर है बेटा, ये जो मनुष्य के लिए घातक सिद्ध होते हैं, इन्हें घर में पाला नहीं जा सकता। तेंदुआ। आगे बेटा हम लिखते हैं कंगारू। कंगारू का बनाएंगे सीधी लाइन, पीछे शुरू करेंगे मोटाई में, ग शुरू करेंगे, वहीं ख़त्म करेंगे जहाँ से हमने शुरू किया था। क, सीधी लाइन, ग बनाएंगे चोच वाला बेटा, गंग गा कन, हाँ जी कन, क के ऊपर बिंदी की आएगी, शाबाश। कन गा रू, रू, सीधी लाइन, आधा ज़्यादा कर्व करके छोड़ देंगे। रू, बड़े की आवाज़ आ रही है तो गोलाई करके इसको पीछे लाते हैं, ठीक है बेटा। तो हमने क्या लिखा? कंगारू। आप भी बेटा बोल के लिखिए, सुंदर लिखिए। क्या लिखा आपने बेटा? कंगारू, तेंदुआ, जेब्रा, बाघ। ये हमारे यहाँ बेटा जंगली जानवरों के नाम। ऊपर हमने लिखा बेटा सब्जियों के नाम, मटर, टमाटर, ठीक है बेटा। ध्यान से लिखिए बेटा, बोल के लिखिए, सुंदर लिखिए। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।